बहुत बहुत स्वागत है आप सभी मित्रजनों का मेरे YouTube चैनल पर। मैं Sidhant Sehgal, Vedic and KP astrologer. क्यों है इस बार सत्ता पलट जाने की आहट ज्योतिषीय नजरिए से, इस विषय पे मैं वीडियो पहले बना चुका हूं लाइव आकर, लेकिन मैंने आपको कहा था कि कुंडलियां सामने रख के आपको मैं विथ एग्जाम्पल भी कुछ एग्जाम्पल आपको दिखाऊंगा। तो मैं ज्यादा लंबा इतिहास नहीं ले रहा, मैं पहली डेट ले रहा हूं 10 मई 2004 की। 2004 में लोकसभा चुनाव हुए थे, किसी भी महीने में हुए हों, जिस वर्ष लोकसभा चुनाव हुए हैं उस वर्ष सूर्य और राहु का योग बना है किसी भी प्रकार से, और उच्च के सूर्य को ही हम टारगेट कर रहे हैं उस वर्ष के, क्योंकि अमूमन मई जून के आसपास ही चुनाव होते हैं, कभी नवंबर दिसंबर में भी हुए हैं। लेकिन मूल मुद्दा जो है वो ये है कि उच्च के सूर्य पर राहु की दृष्टि या राहु का कंजंक्शन उस वर्ष जरूर हुआ है जिस वर्ष सत्ता परिवर्तन हुआ था। 2004 में आप देख सकते हैं यहां सूर्य मेष राशि में उच्च का है, बुध साथ में है और राहु भी मेष राशि में ही है 2004 में। तो यहां सूर्य राहु के साथ कंप्रोमाइज हुआ, सूर्य राहु के द्वारा ग्रस्त, ग्रहणग्रस्त और कंप्रोमाइज और खराब, करप्ट हुआ। ये 2004 की चार्ट है आपके सामने। मैं अगली चार्ट आपको 2009 की रखने जा रहा हूं। आप जानते हैं 2004 को जब चुनाव हुए थे लोकसभा के, तो उस वक्त भाजपा की सरकार थी केंद्र में, अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे और शाइनिंग इंडिया का नारा काफी जोरों से उस वक्त चल रहा था। और आप ये भी जान लें कि वो लगातार दूसरी या तीसरी सरकार थी, लगातार 13 दिन 13 महीने और फिर 5 साल। ये याद होगा आप लोगों को, बहुत मित्रों को। तो सूर्य राहु का कॉम्बिनेशन आप देख रहे हैं, तारीख यहां देख सकते हैं 10 मई 2004। और मैं सिर्फ ये चार्ट ही आपको दिखा रहा हूं और कुछ मैंने नहीं दिखाना है, कोई भी दशा अंतर्दशा वगैरह पे यहां मैं चर्चा नहीं करना चाहता। आपको अब मैं 2009 की चार्ट दिखलाता हूं।
अब अगली चार्ट आपके सामने Loksabha election 2009 की है। 10 मई 2009 की तारीख ही रखी है मैंने और समय लमसम लिया है शाम पांच बजकर अड़तालीस मिनट का, इसमें कोई बदलाव नहीं किया मैंने, ठीक है। और इंडिया स्टेट अगर आप चाहें तो यहां मैं दिल्ली रख देता हूं, वैसे इससे कोई विशेष फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि मुझे सिर्फ ये दिखाना है आपको, उच्च के सूर्य को आप राजा मान के चलिए। उच्च का सूर्य राजा की शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। उच्च का सूर्य सबसे शक्तिशाली होता है, सूर्य राजा का कारक होता है। और हर साल सूर्य मेष राशि में आता है, लेकिन हर साल सूर्य राहु के साथ कंजंक्शन नहीं करता। यानी चुनावी वर्ष में बीच में कहीं सूर्य राहु का योग कभी किसी वर्ष में हुआ हो, उसका नतीजा क्या था अभी मैंने रिसर्च नहीं की है उस पर, लेकिन सरकार चलती रहती है, वहां मैं इस वक्त समय नहीं गंवाना चाहता। मैं जो मूल मुद्दा आपको बताना चाहता हूं वो देखिए। 2009 में लोकसभा चुनाव हुए थे, 10 मई 2009 की तारीख ही मैंने ली है। फिर सूर्य यहां उच्च का है मेष राशि में, राहु चौथे भाव में है, राहु की दृष्टि सूर्य पे नहीं है, राहु की पांचवी दृष्टि यहां अष्टम भाव पे यानी सूर्य पे नहीं है, शनि की दृष्टि भी सूर्य पे नहीं है। सात आठ नौ शनि की दसम दृष्टि अष्टम भाव पे, यानी राहु और शनि की दृष्टि अष्टम भाव पे है। खैर इसका मैं कोई आकलन नहीं कर रहा, मैं सिर्फ सूर्य को मुद्दा बना रहा हूं। 2004 में कांग्रेस जीती थी, राहु और सूर्य एक साथ थे। 2004 के Loksabha election जो हुए थे, 2009 में कांग्रेस की सरकार थी, यानी चार में जब कांग्रेस की सरकार जीती तो 2009 में भी कांग्रेस की सरकार थी, और सूर्य राहु या शनि किसी के द्वारा भी करप्ट नहीं हुआ था। मैं एक बार एक बात दोहरा दूं आपको कि सूर्य या तो राहु के द्वारा करप्ट है, या राहु की दृष्टि है, या सूर्य राहु के साथ है, या शनि की दृष्टि है, या शनि के साथ सूर्य है, तो सत्ता नहीं टिकती है उस Loksabha में सत्ताधारी पार्टी की। ये ज्यादातर एग्जाम्पल जो मैंने चेक किए हैं उसके आधार पे बता रहा हूं, यानी मैंने इसको चेक किया है उन्नीस सौ चौरासी के पहले से लेकर, यानी 1977 के लोकसभा चुनावों को भी चेक किया है। लेकिन यहां इतना लंबा प्रोसेस या इतना लंबा आकलन मैं दूंगा तो आप लोग फिर सुनेंगे नहीं, बोर होने लगेंगे, इसलिए मैं आपको अपना अनुभव यहां साझा कर दे रहा हूं। तो 2009 को आप देख रहे हैं सूर्य करप्ट नहीं था, 2009 को सत्ता नहीं बदली, कांग्रेस फिर वापस सत्ता में आ गई थी, ठीक है।
अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा सभी मित्रों को इस चार्ट को इस वक्त ध्यान से देखने के लिए। तारीख यहां देख लीजिए, Loksabha election 2014, 10 मई 2014 का समय ही लिया है। फिर मैंने समय भी वही रखा है 17:48 का। चार्ट एक ही जैसी यहां आपको दिखेगी तो आपको फिर कंफ्यूजन नहीं होगी, इसलिए मैंने तुला लग्न ही रख दी है। यहां पर समय बदलाव नहीं किया, सिर्फ वर्ष को बदला है। आप देखिए 2014 में जब सूर्य उच्च के थे तो यहां सूर्य सबसे ज्यादा करप्ट हैं। सूर्य केतु के साथ है, सूर्य राहु के द्वारा दृष्ट है, सूर्य उच्च के शनि के द्वारा दृष्ट है। तो यहां सूर्य पूरी तरह से करप्ट हो चुका है। ठीक है, समझ में आया? 2014 में सत्ता परिवर्तन हो गया और भाजपा की सरकार बन गई 2014 में। अब अगला उदाहरण आपको 2019 का देता हूं। अब आपके सामने ये जो चार्ट है 10 मई 2019, समय वही है शाम के पांच बजकर अड़तालीस मिनट, स्थान दिल्ली, और ये चार्ट आपके सामने है। मैं लगातार तुला लगन की चार्ट ही आपके सामने रख रहा हूं और सूर्य मेष राशि में आपको फिर दिख रहा होगा, यानी 2004, 2009, 2014 तक का जो चार्ट मैंने आपको दिखाया, सूर्य सप्तम में ही दिखा रहा हूं आपको, और मैं चार्ट को बदल नहीं रहा ताकि आप लोगों को समझने में आसानी रहे। सूर्य यहां उच्च का है। 2019 के लोकसभा चुनाव में आप लोग यहां देख सकते हैं सूर्य राहु के द्वारा करप्ट नहीं है, यानी सूर्य से राहु तीन घर आगे है, यानी सूर्य मेष में है, राहु नवम भाव में मिथुन राशि में बैठा हुआ है, और राहु की किसी भी प्रकार की कोई भी दृष्टि सूर्य पर नहीं पड़ रही है। माइंड it, शनि की भी दृष्टि सूर्य पे नहीं पड़ रही है किसी भी प्रकार की, न तीसरी न सातवीं न दसवीं। मैंने अभी कहा थोड़ी देर पहले कि सूर्य या तो राहु के द्वारा दृष्ट हो रहा हो या शनि के द्वारा दृष्ट हो रहा हो तो सत्ता परिवर्तन हो जाता है। ऐसा ज्यादातर मामलों में मैंने देखा है। 1977 से लेकर अब तक की चार्ट मैंने चेक की है, लेकिन आपके सामने समय नष्ट ना करते हुए 2004 से 2019 तक का डाटा ही आपके सामने रख रहा हूं। आप देख लीजिए 2019 में सूर्य करप्ट नहीं था, ना राहु द्वारा ना शनि द्वारा। 2019 में मोदी जी वापस, यानी भाजपा सरकार वापस सत्ता में आ गई, ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार कांग्रेस 2009 में वापस सत्ता में आ गई थी। 2009 में भी सूर्य, राहु या शनि किसी के द्वारा भी दृष्ट या करप्ट नहीं था। तो ये आकलन था 2019 तक का। अब 2024 पे एक बार ध्यान दे लीजिए।
तो मित्रों ध्यान से देखें, Loksabha election 2024, ये देख लीजिए, 10 मई 2024, डेट वही है, समय वही है, तुला लग्न ही आपके सामने है और सूर्य फिर मेष राशि में आपको दिख रहा है। 10 मई 2024 की डेट ली है मैंने। सूर्य मेष राशि में है इस वक्त अभी भी। अब देखिए, राहु मीन राशि में थे जब सूर्य मीन राशि में आए थे, तो चुनाव घोषणा के वक्त ही सूर्य राहु द्वारा करप्ट हो गया। आप जिद कर सकते हैं कि राहु और सूर्य एक साथ नहीं है 2024 में, तो यहां दृष्टि दीजिए, शनि की तीसरी दृष्टि सूर्य पे पड़ रही है, शनि द्वारा सूर्य करप्ट है। और, और भी एक बात समझना चाहते हैं तो वो भी सुन लीजिए, राहु अपनी पिछली राशि पर भी असर डालता है। चूंकि राहु वक्री चलता है, राहु की वक्र चाल होती है, इसलिए राहु की जो द्वादश दृष्टि है वो मेष राशि पे पड़ रही है और शनि की तीसरी दृष्टि पड़ रही है। राहु की द्वादश दृष्टि भी होती है जिस पे चर्चा ज्यादातर नहीं होती। तो ये 2024 की चार्ट है आपके सामने। चुनाव घोषणा की कुंडली भी मैंने आपको बनाकर दिखाई थी, उस पे वीडियो डाला था और उसमें सूर्य पूरी तरह से कंप्रोमाइज हो गया था राहु के साथ, और उच्च का सूर्य इस वक्त शनि द्वारा दृष्ट है और ये शनि द्वारा दृष्ट रहेगा कम से कम 15 मई 2024 तक। आप कह सकते हैं कि उसके बाद तो सूर्य आगे चला जाएगा, किसी की भी दृष्टि नहीं होगी। तो उस मुगालते में ना रहें, जहां तक मैं समझ रहा हूं। जितनी भी आकलन, जितना भी आकलन मैंने किया है 1977 से लेके आज तक, चुनाव मई में ही नहीं हुए थे। किसी किसी वर्ष चुनाव नवंबर अक्टूबर में भी हुए हैं, जहां तक मैंने देखा है, क्योंकि इतना बड़ा डाटा देखते देखते सरदर्द हो गया था मेरा। तो आप समझ लीजिए, जिस वर्ष सूर्य, रूल समझ लीजिए, रूल को ध्यान से समझ लीजिए, जिस वर्ष सूर्य राहु द्वारा करप्ट होगा, शनि के द्वारा करप्ट होगा, दृष्टि के माध्यम से या कंजंक्शन के माध्यम से, उस वर्ष सत्ता परिवर्तन के योग बनते हैं। अभी तक ज्यादातर मामलों में ये हुआ है। तो आकलन आपके सामने है, बाकी बहुत ज्यादा दिन बचे नहीं हैं चुनावों के नतीजे आने में। 4 जून तक तस्वीर साफ हो जाएगी। और जहां तक मैं डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि मैं सिर्फ आप लोगों की ज्ञान की भूख शांत करने की कोशिश कर रहा हूं, मैं सिर्फ ज्योतिषीय विश्लेषण आपके सामने रख रहा हूं। ज्योतिषीय विश्लेषण कुछ भी हो सकता है, गारंटी कोई नहीं ले सकता, आज तक किसी ने नहीं ली।
और ज्योतिषी विश्लेषण बाद में पता चलता है कितना सही था कितना गलत था। तो 4 जून को इसका नतीजा आप देखेंगे। ये जो भी डाटा आपके सामने मैंने रखा है ये कैलकुलेशन और रिसर्च के आधार पर रखा है। ज्योतिषीय फलादेश इसी प्रकार से किए जाते हैं। तो मैं चाहूंगा आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी कि मेरे वीडियोस को ज्योतिषीय कैलकुलेशन, एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन के नजरिए से लीजिए, एक रिसर्च के नजरिए से लीजिए। बाकी कुछ भी हो सकता है, क्या होगा 4 जून को देखेंगे, 4 जून को स्थिति साफ हो जाएगी। ये पिछले 1 2 3 4, 4 लोकसभा चुनावों का डाटा, यानी 4 लोकसभा चुनावों की रिसर्च मैंने आपके सामने रखी है। ज्योतिष शास्त्र को प्यार करने वालों के लिए, ज्योतिष सीखने वालों के लिए, यानी न्यू लर्नर के लिए, ताकि उनको मार्गदर्शन मिल सके। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जुड़े रहने के लिए। खुश रहें, स्वस्थ रहें।